चलिए देखते हैं आपकी पार्टनर के साथ आपकी कैसे रहने वाली है तो जो सबसे पहला कार्ड है आप उनके लिए बहुत पॉजिटिव फिल करते हैं आपके लिए चारियाट का कार्ड आया है आप उनके सपने देखते हैं आप उनके बारे में बहुत सोचते हैं और आप पार्टनर को बलाउं करते हूं, वो बाटर में पनी या फेर चांद फिर आपकंद करते हैं, तो भी आपसे मिलना आपने हों, वो पी आपसे मिलना जाते हैं निक्स मंथ में हो सकता है आपका रिलेशन्षिप ब्लाउंटिंस में हो और क्योंकि traveling बहुत indicate हो रहे हैं हो सकता है आप दोनों के गुमने जाने के planning कर सकते हैं और आपकी यह planning manifest होने के chances बहुत strong हैं अगेन मुझे ऐसा लग रहे हैं कि आपका long distance relationship है या ऐसा हो सकता है कि आप एकी city में बहुत दूर दूर रहते हैं या आसपास रहते हैं, बट आप एक दूसरे से मिलना चाहते हैं, especially on Valentine's Day, तो यह चाज है, और आपका relationship बहुत strong रहेगा, और आपके relationship में और भी spark आने वाला है, जहां तक मुझे ऐसा लग रहा है कि five of months, कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो आपकी relationship में issues है, कहीं न कहीं आप अपने बातों को एक दूसरे से ठीक से communicate नहीं कर पाते हैं, because कभी भी help मांगना आपको पसंद नहीं है, साथ के साथ आपके partners जो हैं, वो भी बहुत long term planning करना चाहते हैं आपके साथ, पर वो नहीं कर पा रहे हैं, कहीं न कहीं आपको उनको contribution नहीं दे पा रहा है, क्योंकि long term planning में शादी is a very important plan, so अगर आप इस relationship को आगे दे जाना चाहते हैं, तो इक दूसरे से दिल खोल के बात करें, अगर आप इक दूसरे से शादी के बारे में सोच रहे हैं, तो इसके बारे में भी बात करें, और अपने relationship को आगे ले जाएं, अपने relationship को शादी के लेवल पर ले जाएं, क्योंकि कहीं न कहीं आपके partner को उस तरीके का सोच रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है कि आप में इसे बहुत से लोग business plan के बारे में भी सोच सकते हैं अपने partner के साथ, मुझे इससा लगता है, communication, communication is key of success for your relationship, कहीं न कहीं आप इक दूसरे से बात ही नहीं करते हैं, कहीं न कहीं आप इक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, की लेकिन टाइम नहीं आप दूसरे से बात करने का, क्योंकि कहीं न कहीं आप बहुत अपने काम में बश्य रहते हैं, और हो सता हैं आपके partner भी अपने काम में बहुत बश्य रहते हैं, या फिर अपने commitments में बश्य रहते हैं, जिसके वज़े से कई बार उनको भी रिग्रेट होता है कि वो आपके साथ टाइम ने स्वाइन कर पाते हैं, आपके साथ बाते नहीं कर पाते हैं, तो यह रिग्रेट को खतम करना है, आप दूनों को इंदूसरी के लिए टाइम निकालना है, ताकि आप दिल खोल के बात करो लोगे, अगे, नेक्स कार्ड जो है, वो है, क्वीन फोन सकंद, टैन फोप का, मुझे इसा लगता है, आप दो में दुसरे से बहुत प्यार करते हैं, और मुझे इसा से लगता है कि आपके लिए बहुत लखी होने वाला है, ऐसा हो सकता है कि आप में से कई लोगों की शादी के बारे में बात हो जाए, आप में से कई लोगों की शादी के बारे में सोचें, शादी कर भी लें, ऐसा भी हो सकता है, इंगेजमेंट होने वाली है कई कि नेक्स मन्त में ऐसा चांसे लग रहा है, और आप पहले से जादा बात करेंगे दूसरे से पहले से जादा confidence शो करेंगे इसे relationship में और सामने वाले को यह realize कराएंगे कि आप उसके लिए कितने important हैं, ठीक है, तो overall आपके लिए reading बहुत अच्छी है, मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं न कहीं आपका relationship एक next level आगे बढ़ने वाला है, कहीं न कहीं commitment देने वाले हो और को सकता है कि आपका partner आपसे कोई कोई serious commitment वांगे, जैसे कि शादी करना, या फिर इस relationship को आगे ले जाना, या family में इसके बारे में जोचा करना, इस तरीके की family में बात करना, आपके बारे में, इस तरीके की relationship आपकी growth हो सकती है, so आप इस stress के बारे में ज बहुत है, और chances हैं कि आपका relationship शादी तक जा सके, okay, और मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों एक दूसरे से मिलोगे, आप दोनों को traveling का chances है, हो सकते हैं, आप दोनों अलेक एलेक सिटी में रहते हो, और एक साथ आएं, आप एक जगवा पे मिलें, एक तो common place पे मिल सकते ह प्लान कर रहे होंगे, आप दोनों का जो issue है, वो यह है कि आप दोनों कभी दिलखोल के बात नहीं करते हो, communication gap है, या फिर सामेवाले क्या चाहता है, आप से वो नहीं ध्यान देते हो, उस चीज़ पर थोड़ा ध्यान दो, वो सकता है सामेवाले आप से commitment चाहता है, शादी चाहता है, especially आप, आपको इस तरीके से सोचना बहुत ज़रूरी है, communication आपको बहुत साधर करना है, बात करनी है, और हो सकता है तो जितनी आप बात करोगे, वो सो समझ के करें, और relationship को एक serious level पर आगे ले जाने के बारे में सोचें, मुझे ऐसा लगता है कि आप मेंसे कई ल जाँ प्री हमुत समया करोगे लेख अुके साधर करो है कि आप刃 है और हम हमुआर करोगे के से लिभी है, और हमुआर करें ईपको अरे करेंए मुआर करें बहुत में तो एकि घखायर साधर करें है।